हेलो गैस तो इस वीडियो के अंदर Realme 7 Pro के बारे में बात करने वाले हैं फुल डीटल स्पेक्स के बारे में बात करने वाले हैं कि exactly इस फोन के अंदर कैसा स्पेक्स मिलेगा कौन से प्राइस पॉइंट पे तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है बहुत सारी यूसेज जो कि कमेंट कर रहे हैं कि Realme 7 Pro के अंदर कम से कम 108 मेगा पिक्सल का प्राइम भी कैमरा मिलना चाहिए तो यार मेरे को भी यह लग रहा कि कम से कम इस फोन के अंदर 108 मेगा पिक्सल का प्राइम भी कैमरा मिलना चाहिए पर एक रिसेंट अपडेट से यहाँ पे फिक्स हो चुका है कि 64 मेगा पिक्सल का क्वार्ड कैमरा मिलेगा तो देखते हैं फ्यूचर में कौन सा कैमरा इस फोन के अंदर मिलने वाला है तो आप इस वीडियो का एंड तक जरूर देखिए कुछ लेटिस्ट अपडेट है जो कि मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ और यहां पर अल्रेडी कनफर्म हो चुका है कि Realme 7 Pro एक 5G स्मार्टफोन होने वाला है और इस फोन के स्पेक्स और प्राइसिंग के बारे में बात करने वाले है कि exactly Realme 7 Pro का क्या प्राइसिंग सेट होने वाला है इंडिया के अंदर और यह स्मार्टफोन जो के इंडिया के अंदर कब तक लिए देखने को मिलेगा कितना दिन आप लोगो और वेट करना पड़ेगा इस फोन के लिए तो without wasting any more time let's jump into the video स्टार्ट करते हैं इस फोन के detail specs से डिस्प्ले concept के बारे में बात करते हैं 120हस का refresh rate इस phone के display में मिलने वाला है तो चलो यहां पे confirm हो चुग है कि 120हस का refresh rate इस phone के अंदर देखने को मिलेगा display size के बारे में बात करते हैं तो 6.7-ajwins का बिलने वाला है तो काफी बड़ा display इस phone के अंदर मिल रहा है जहां पर Super AMOLED का पैनल इस phone के अंदर मिलेगा और एही बात इस phone के fingerprint के बारे में confirm है कि in-display fingerprint scanner इस phone के अंदर मिलेगा Performance के बारे में बात करते हैं Qualcomm Snapdragon 765T chipset इस phone के अंदर मिलने वाला है chipset जो की already यहां पर confirm हो चुका है और यह chipset जो की बहुत अच्छा performance प्रोवाइड करने वाला है 2.4 GHz पर clock है तो अगर आप लोग gaming करते हो तो gaming के time सबसे main important यार clock speed का होता है तो इस phone के अंदर बहुत अच्छा clock speed मिल रहा है और यह chipset जो की 5G connectivity को support करता है तो no doubt यहां पर confirm हो चुका है कि upcoming Realme 7 Pro एक 5G smartphone होने वाला है LPDDR4X RAM UFS 3.0 storage का support इस phone के अंदर मिलेगा और यह phone जो की out of the box Android 11 के साथ आने वाला है जहां पर Realme का in-build UI इस phone के अंदर मिलेगा camera के बारे में बात करते हैं quad camera setup मिलेगा जैसे कि latest update के according confirm हो चुका है जहां पर 64 Megapixel का primary camera मिलने वाला है पर most of the user जो की expect कर रहे हैं कि इस phone के अंदर 108 Megapixel का primary camera मिलना चाहिए तो देखते हैं future में क्या होता है पर already अभी तो confirm है कि 64 Megapixel का primary camera मिलेगा 16 Megapixel का ultra wide angle lens, 8 Megapixel का telephoto lens, 5 Megapixel का micro sensor बात करते हैं front camera के बारे में front camera भी already यहां पर confirm हो चुका है 44 Megapixel का और यह camera जो की एक pop-up selfie camera होने वाला है बैटरी और charging के बारे में बात करते हैं 5000 damage का battery इस phone के अंदर मिलने वाला है बैटरी जो की अच्छा है इस phone के अंदर मिल रहा है, इस phone के अंदर आप लोगो battery wake-up जो की बहुत अच्छा मिलेगा इन्हेंस करके इस phone के अंदर battery wake-up मिलने वाला है charging के लिए 65 watt का fast charger मिलेगा, charger जो की in the box आने वाला है और upcoming realme 7 pro जो की बहुत quick charge करने वाला है, यह charger और 3.5 mm audio jack जो की इस series में continue रहने वाला है type support मिलेगा और NFC का support भी इस phone के अंदर मिलेगा, तो देखते हैं future में इस phone के अंदर NFC का support मिलता है या फिर नहीं pricing और release date के बारे में बात करते हैं, इस specs के according यहाँ पर realme 7 pro का pricing जो की इंडिया के अंदर होने वाला है, mid range 7 के range में, under 20k के pricing में और जैसे कि मैंने आप लोगों पिछले वीडियो के अंदर clear कर दिया था, realme 7 pro 6GB 64GB variant जो की इंडिया के अंदर 14999 के pricing में release होने वाला है, तो खाफी अच्छे specs इस phone के अंदर देखने को मिल रहा है, तो अगर आप लोग wait कर रहे हो इस phone के लिए, तो आप wait कर सकते हो, it's my opinion क क्योंकि बहुत great इस phone के अंदर specs मिल रहा है, release date के बारे में बात करते हैं, जितना मेरे को लगता है कि August के end तक ये smartphone जो के इंडिया के अंदर release हो जाएगा, तो that's it in this video, और अगर आप लोगों को ये video अच्छा लगा है, तो आप इस video को like कर दीजिए, share कर दीजिए, अपने फ्रेंड लोगों के साथ चैनल पर भी तक नया तो जा करके subscribe कर लीजिए, पास वाले bell notification को enable कर लीजिए, तो this is TechBuddy signing out